सुद्धन नेट्स चैनल में आपका एक बर फिर से स्वागत है आज हम बनाएंगे मुली और गाजर का पराठा ये मुली और गाजर का पराठा बहुत आसानी से और बहुत टेस्टी बनकर तयार होता है और ये मैं आज मैं आसान जीती बताऊंगी ये देखे इसके लिए मैंन चोटे-चोटे मुली और गाजर आ रहा है तब भी आप पराठा बना सकते हैं आप चाहें तो केवल मुली के भी पराठा बना सकते हैं लेकिन अगर आप उसमें गाजर आट कर देते हैं तो वो बहुत ही टेस्टी बनकर तयार होगा और देखने भी तो सुन्दर लगेगा ह बच्चों को खाना बहुत पसंद आएगा तो इस तरह से आप वेजिटेबल यह डालिए यह देखिए आमने यह दिया है मुली यह छोटे-छोटे मुली है तो यह मैंने मिनी कटर लिया है नोवा का मिनी कटर है इसका वीडियो मैं पहले भी डाल चुके हूं यह मैंने अल् प्राठा बनाना बताऊंगी तो इसके लिए यह मैंने लिया है और इसको मैंने चोटे-चोटे चुक्डों में मैं काटकर डाल दूँगी देखिए हमने डाल दिया है इसको और अब मैं इसको काटकर दिखा रहे हूं यह देखिए यह अच्छे से घिस गया है यह देखिए कितना बढ़िया इसमें शौप हो गया है और इसको बिलकुल भी घिसने की जुरोत नहीं पड़ी है और यह आसानी से घिस गया है तो आब मैं इसको निकालूंगी ब्लेड और यहां तो मैंने आटा लिया है इसमें मै इसको डाल दूंगी यह देखिए कितना बढ़िया फाइन यह ग्राइंड हुआ है यह देखिए तो इस तरह से आप इसको मीनी कटर में काट कर और इसमें यह मूली और गाज़त का प्राठा बना सकते हैं अब मैं बताऊंगी अगर आपके पास यह मीनी कटर नहीं है तो आ जाता है यह देखिए अब इसको मिकसर के जार में डाल कर और चला लेचे यह हमने जार में ग्राइंड कर लिया है और बहुत महीन नहीं करना है थोड़ा सा वैसे रखना है ये देखे ये जार का पीछा हुआ है और ये है मिनी कटर का ये मिनी कटर वाला कितना बणिया हुआ है एक दम एक बरावर एक साइज का ये कट जाता है तो इस तरह से आप काट लेंगे और अब हम इसमें मसाले डाले जनिय क़ित değildi लिया घंध पति भी अच्छे से महीं काट लेंगे अ कि कि इसमें हम मैंड़नी ये धनिय को पति भी ढाल देंगे आर इसमें हम डालेंगे एक चम्मच नमक एक चम्मच आजवाईन or एक चमच गरम मसाला पॉडर यह एक चमच यह अमचूर पॉडर है इसको भी एड़ कर देंगे और यहां पर मैंने तीन हरी मिर्च महीन महीन काट लिया है इसको भी हम इसमें डाल देंगे अब हम इसको बिना पानी डाले इसको मिस्स करेंगे आप कोशिश करिए कि इसमें पानी न डालें क्योंकि यह मूली और गाजर का खुद का पानी जो होता है उसी से ही आटा अच्छे से गूत जाता है अगर जरूत पड़े तो थोड़ा सा एड़ कर सकते हैं लेकिन कोशिश क करें कि जितना मूली और गाजर आप ले रहे हैं उसी में आटा अच्छे से आसानी से गूत जाए यह देखिए हमने आटा अच्छे से गूत लिया है और इसको हम कड़ा ही गूतेंगे जिससे जो है यह जब मूली का पानी छोड़ेगा तो यह अपने आप थोड़ा सा ढिल अरीम हो जाएका तो एक चमच ली डाल देंगे और 10 मिनट के लिए अड़कyeongर रख देंगे ताकि अच्छे से आटा सेट हो जाए घाने से लियाश को एक हम बेंगे तो यह आता अच्छे से पते atra理 है अब इसको थोड़ा सा और मत लेंगे ताकि अच्छे से मुलाइम हो गया है अब हम इसके से एक लोह लेंगे और इसको अच्छे से ऐसे गोल कर लेंगे और हम थोड़ा सा आटा इसमें लगा लेंगे थोड़ा सा आटा लगाकर इसको बेल लेंगे और आप यह देखेगा है कि यह मुली और यह गाजर का जो पराठा है इतना अच्छा फूलेगा और इसको थोड़ा सा ऐसे बेलने के बाद उसमें थोड़ा सा ओइल लगा देंगे यह आपको इसा भी घी या तेल लगा सकते हैं तो यहां पे मैंने यह लगा लिया है घी और इसको अच्छे से ऐसे फोल्ड कर लेंगे इस तरह से जब आप पराठा बनाएंगे तो आपको पराठा एक तो किनारे से बिल्कुल फटा हुआ नहीं दीखेगा चिकना चिकना होगा और फूलेगा भी तो इस तरह से हम ऐसे इसक देख सकते हैं कितना अच्छा पराठा दिख रहा है तो इस तरह से अब हम तवा गरम कर लेंगे और उसके हम पराठा बनाना बताते हैं हो गया है अब हम इसको पराठे को डाल देंगे तवे पर और एक तरफ सीखने के पाद हम दूसरी तरफ पलट लेंगे जब तक यह सीख रहा है तब तक हम दूसरा पराठा भी बना लेते हैं एक तरफ सीखने के बाद हम यह घी लगा देंगे और उसके बाद हम इसको पलट देंगे और पलट कर दूसरी तरफ भी घी लगा लेंगे ये मूली और गाजर का प्राठा हमारा बनकर तयार हो गया ये देखिए कितना बढ़िया दिख रहा है और इसको गर्मा गरम खाये चटनी के साथ या ये हमने कमरक का अचार बनाया था इसका अगर वीडियो देखना हो तो आई बटन को दबा कर इसका वीडियो देख सकते हैं और ये है अचारी आउले की चटनी इसका भी वीडियो देखना हो तो हमारे चैनल पर जाकर आप देख सकते हैं तो इस तरह से आप मूली और गाजर का प्राठा बनाएए बहुत ही बढ़िया दिखता है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है इसको चाय के साथ खा कैसा लगा और ज्यादा से ज्यादा यह इस वीडियो को आप सेयर करें ताकि और भी लोग इस वीडियो को देखें और बनाएं धन्य बाद